और आज में नूह में शहर में किसी प्रकार की कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है कोई आगजनी की, कोई और तोड़ फोड़ की, कोई हिंसा की वारदात वहां रिपोर्टेट नहीं है इस संदर्व में अब तक वहां पर 41 FIR दर्ज हो चुके हैं और 116 लोगों को अरेस्ट किया गया है उन्हें आज नयायले में पेश किया जाएगा और उनकी पुलिस रिमान ली जाएगी और उनसे और विस्तार से पूष्टाच किया जाएगा उस पूश्टाच में आगे जिन लोगों का, जिन शड़ेंतरकारियों का, जिन और उपद्रवियों का नाम आएगा, उसके आधार पर आगामी कारवाई की जाएगी केंदर से हमें 20 कंपनियां जो हैं वो अर्दसेहनिक बलों की प्राप्त हुई थी उनमें से तीन कंपनी जो है वो पलवल भेजी गई है, एक कंपनी फरीदाबाद में है और दो कंपनी गुरुग्राम में है बाकी 14 कंपनियां वो नूम में स्थित हैं और हर्याना पुलिस की 28 कंपनियां जिसमें स्टेट पुलिस, आई यार्बी, एचेपी बटैलियन्स वो वहाँ पर अलग-अलग जिलों में जो है तैनाद की गई है, साथ में कुछ जो हमारे ट्रेनीज थे, जो मभवन में विभ भी जो है ड्यूटी लगाई गई है, जो यह FIR से इसके बारे में अलग-अलग SIT बनाय जा रहे हैं, और हर SIT को 7-8 केसिस दिये जाएंगे, ताकि वो उनका गंभीरता से इन्वेस्टिगेशन कर सके हैं, करफ्यू में भी आज थोड़े समय के लिए ढील दी गई है, ताकि लोग अपनी आवश्रक्ता अनुसार वस्तुएं, दवाई, दूद, इत्यादी खरीद सकें, और स्थिती पर लगातार निगरानी रखी जा रही है, स्थिती में लगातार सुधार हो रहा है, बहुत कर रहे हैं, और इस तरीके के जो लोग भलकाओ भाशन या जो माहौल को खराब करने का प्रयास कर रहे हैं, उस पे भी नज़र रखी जा रही है, मैं इसके अलावा ये भी कहना चाहूंगा, कि हमारे कई अधिकारी मूह में और अन्य जगहों पर कैम्प कर रहे हैं, एडीजी लॉयन ओडर हैं, एडीजी साउथ रेंज हैं, आईजी लॉयन ओडर हैं, डी आईजी एस्टी एफ हैं, कई डिस्टिक्ट एस्पीज भी कुछ हमने बुलाए थे, और वो सब लगातार अपने अपने छेत्रों में गश्ट कर रहे हैं, लगातार स्थिती पर नगिरानी बनाए वह हैं, और जल्द से जल्द स्थिती को सामानिक किया जाएगा, किसी को भी कानून विवस्ता अपने हाथ में लेने का कोई जो है, इस तरीके का अफसर नहीं दिया जाएगा, उनके खिलाफ सक्से सक्त कारवाई की जाएगी. इसके अलावा नू में अभी 90 आदमी और भी हमने डिटेन किये हैं, उनसे भी हम पूस्ताच कर रहे हैं, उनका क्या इंवाल्मेंट है, और जो संदिप पाए जाएगे, उनके खिलाफ भी जो है, उनने अरेस्ट किया जाएगा, उनके खिलाफ कानूनी कारवाई की जाएग इसके अलावा भी चुकी इस तरह की घटना है, उसकी प्रतिक्रिया होती है, तो उसके बारे में लगातार हम जो है सचेत हैं, और सब को सभी डिस्ट्रिक्ट एस्पीज को, कमिशनर्स अफ पुलीस को, रेंज आईजीज को, एडीजीज को, डीजीज को, डीजीज को, प्रतिक्राणी रखें, जो समवेधन शीर इलाके हैं, उन पे पुलिस प्रेजन्स रखें, और कोई भी उपद्रोकारी है, या कोई भी शरार्ती तत्वे, उसके खिलाफ सक से सक तरीके से निफ्टा जाएं। भाग जो है, अपने तरफ से श्रद्धानजली भी देता है, और उनको आर्थिक सहायता भी दी जारी है, इसके अलावा करीब उनीस बीस और पुलिस के मुलाजमों को ड्यूटी के दौरान चोटे लगी थी, उनमें से ज्यादा तर ठीक हैं, कुछ एक अभी उप्चार प्चाराधीन है, मुझे उम्मीद है, जल्द से जल्द वो ठीक हैं. इसके अभी पर एक अभी दर्जुई थे पटोधी में, और उसके बाद सोचल मीडिया पे लगाता है, उसने लोगों को ये भी कहा था कि वो मिवारती स्यात्र में शामिलों का और उसके बाद ये पूरे हालात बने हैं. मौनुमाननेस सहर्व के ग्रफतारी कप तक कहा, जो भी लोग इसमें सनलिप्त है, इस घटना में, उनके खिलाब सक्थ सक्थ कारवाई की जाए. क्या पुलिस के पास गुरुगराम को सेफ रहने के लिए कोई प्लान है, इसमें गंगा वड़ा सकता है, इसको लेकर क्या उत्यारिया हैं सब्सक्राइब कुल मिलाजुला के जो शहर है, उसमें एक घटना हुई थी, एक मस्जिद की, उसमें केस दर्ज हुआ है, उसमें ल सब्सक्राइब कानूनी कारवाई होगी, हो भी रही है, कई केसे में, राउंड अप भी हुए हैं लोग, कुछ के खिलाफ निवारक जो प्रिवेंटिव एक्शन है, वो भी लिया जाएगा और सक्ट कारवाई चीजगी जाएगी, गुरुगराम पूरी तरीके से सुरक्ष इसका लेप्स है ये, उसी की वज़े से ये हिंसा हुई है पर नौ में, देखिए जब इस तरह की घटना होती है, तो कई सारे प्रशन उठते हैं, उन प्रशनों की समीच्छा करना, उसके तह तक जाना ये एक अलग है, फिलाल हमारा धे ये है, कि जो स्थिती उभर रही है उस पे लगातार नजर रखें और उस पे तुरित कारवाई करें ताकि आम नागरिकों की जो जान है, उनका जो सामान है, उनका माल है, जो प्रॉपर्टी है, लाइफ है, ये इस पे अटकले लगाने किया जाए, जो ये बातें उठी हैं, इनके तह तक हम जाएंगे, जो भ यदि कोई शडियंत्र है, तो कौन-कौन इस शडियंत्र में शामिल था, कौन-कौन इसके पीछे लोग थे, वो सब के खिलाफ जो है, कारवाई होगी, जो जो सबूते मिलेंगी, उनके आधार पे बिल्कुल नियायुचित कारवाई की जाएगी. भूछ कई एक बन्द के सिर्द की रहा ह ? मज़े ऐसा नहीं लगता है कि कोई भी मॉल बंद किया गया है या किसी भी प्रकार से किसी भी दफ्तर गुरु ग४ार में कोई एसी गटना नहीं हुई है जहां कोई मॉल बंद किया गया हुð यदि इस तरह की कोई सूचना है या इस तरह का कोई भ्रामक प्रचार किया जा रहा है तो इस बिलकुल गलत है गुरुगराम पूरी तरीके से सुरक्षित है और मैं आश्वासन देता हूँ कि यहां किसी किसम का कोई बल्वा या कोई इस तरह की घटना होने को बिल्कुल नहीं दिया जाएगा जो लोग इसमें करने का प्रयास करेंगे उनके खेलाब सक्ट सक्ट करवाई की हिए है। प्रवासी मुष्ट को निशाना मनाया गया है। तो गुरुगराम पुलिस की तरफ से या हर्यान पुलिस की तरफ से क्या कुछ इंतजाम किया जाएं ताकि उनको विश्वास रहे कि गुरुगराम उनके लिए सुरक्षित है। परसों के बाद कल और आज में लगातार स्थिती में बहुत ज़्यादे सुधार हुआ।